गूड मार्णिंग और प्रिनीज, माईशल्फ यसुन्द कुमार फ्राम चड़क्या कॉलेज आफे यूगेशन, आज की इस वीडियो में पाठ युजना संख्या दू, कौसल का नाम है द्रिष्टांद कौसल भाग तीन, पुना सिच्छण के अंतरगत अध्यान करेंगे, जैसा कि हम पहले भी सिच्छण पाठ युजना के अभ्ध्यास में शीख चुके हैं, कि शामपट पूती करने के पश्चात, जो पाठ युजना अभ्ध्यास करते समय, जो समय का मुल्यांकन किया जाता है, यांकन किया जाता है, आमापन किया जाता है, जब हम पाठ युजना को प्रारम करते हुँ, तभी से शमय का गणना होता है, शामपट कार के पूर्ती में समय का मापन नहीं होता, जैसा पाठ युजना के प्रारूप में प्रस्थुत है, संस्था का नाम, छात्रा अध्यापक या छात्रा अध्यापिका का नाम, दीनांक, कच्छा, बिशे, उपविशे, प्रकरण, कालांथ और समय, पुना शिक्षण, आज हम पुना शिक्षण, पाठ्योजना के अंतरगर्द, सबसे पहले यह जानने का प्रियास करेंगे, कि पुना पाठ्योजना क्यों किया जाता है, चुकि प्रथम बार जैसे पहले हम शिक्षण कार करते हैं, तो पहले शिक्षण कार करते समय, बहुत हमारे शिक्षण में तूटिया रह जाती है, उन तूटियों को परवेच्षक टिपड़ी के माध्यम से पढ़ करके हम अवगत होते हैं, और पुना अभ्यास करने के लिए हम ये तूटियां हमारे सिच्छण अभ्यास में रहें, इसी का हम ध्यान रखते हुए पुना सिच्छण कार करते हैं, तक पर ये है कि पुना सिच्छण कार पहले किये गए होए कार के तुलना में अधिक बहतर होना स्वभाविक है ये परिहार है, इस प्रकार से पुना सिच्छण उसी का होता है, जो पहले हम सिच्छण कार कर चुके होते हैं, उसी पाठ्योजना को पुना पढ़ाया जाता ह है और फिर पुना हम यह प्रियास करते हैं कि जो तुरुटिया पहले के शिच्छन अभ्यास में थी वो तुरुटिया अब इस पुना दूसरी बार में सिच्छन के दर्म्यान ना रहें जैसे पहले इसके लिए निरदेश देते हैं छत्रा ध्यापक द्वारा यह निर्देश दिया जाता है कि प्रश्ण कप्षा में शामोह कुरूब से करते हैं और यदि छात्र को उत्तर आ रहा है तो सभी छात्र उत्तर जब तक नहीं देंगे तब कि छात्र अध्यापक द्वारा वह जिस छात्र से उत्तर प्राप्त करना चाहरा है उसी छात्र से वह उत्तर प्राप्त करने के लिए वह संकेत करता है और वही छात्र प्रश्ण का उत्तर देता है तात्पर ये है कि सामोहे पुरूप से प्रश्ण किया जाता है और उत्तर प्राप्ती में छात्रा भ्यापक के अनुसार ही वो जिस छात्र से उत्तर चाहता है उसी से वो उत्तर प्राप्त करने के लिए निर्देश देता है कि जिन छात्रों को इस प्रष्ण का उत्तर आता हो वो अपना हाथ उपर करेंगे और फिर उनमें से जिस छात्र से उत्तर जाहेंगे वो छात्र अध्यापक उसी छात्र से उत्तर के लिए पेच्छा करता है और फिर संकेत करता है इस प्रकार से जो पहले सिच्छण में ऐसा निर्देश नहीं दिया गया था तो उसको फुधारने के लिए हम प्रियास करते हैं पुना सिच्छण कारे में और ये पुना सिच्छण कार करने से हमें पूरा आफस्थ हो लेना होता है कि हम बीना त्रूट किये हुए अपने सिच्छण को प्रारंब करें तो इस प्रकार से जो पाठ्योजना का प्रारंब किया जाता है तो प्रारंब अब पहले प्रस्ण से करते हैं और समय के गड़ना अब यहां से प्रारंब होता है जैसा कि पाठ्योजना संख्या 2 के प्रारूप में यह जो त्रूटियां पहले थी इन में से कुछ सुधार हुए है उसका उल्ले किस प्रकार से है तो निर्देश देते हैं कि चित्र दिखाते हुए और तेर कुष्चन को पूटप करते हैं प्रश्ण संख्या एक है हमारे देश की राष्टपिता का नाम क्या है छात्रा द्यापक प्रतिप्तर में प्रस्तुत करता है हमारे देश की राष्टपिता का नाम महत्मा गांधी है प्रश्ण संख्या दू महत्मा गांधी का जन्व कब हुआ? उत्तर में प्राप्त होता है महत्मा गांधी का जन्व 2 अक्टूबर 1839 में हुआ प्रस्ण संख्यातीन है 2 अक्टूबर को किस दिवस के रूप में मनाते हैं? 2 अक्टूबर को हम महत्मा गांधी या जिगांधी जन्व दिवस के रूप में मनाते हैं नेश्ट कुश्चन जो होगा गांधे जी कौन सा सुधार कार किया है? छात्र उत्तर देते हुए गांधे जी समाज सुधार कार किया है नेश्ट कुश्चन है सत्याग्रा आंदोलन कहां से शुरू किया गया? छात्र उत्तर देते हुए सत्याग्रा आंदोलन बिहार राज के चंपारण जिला से शुरू हुआ अंतिम प्रश्चन होगा गांधे जी के बारे में आप क्या जानते हैं? चात्र समस्यात्मक और मौन अब इन्ही प्रश्चनों के समाप्त होने के बाद जो समस्या आते हैं तो नेश्देश दिया जाता है चात्र अध्यापक द्वारा आज हम सब महत्मा गांधी नामक प्रकरण के बारे में विस्तार से अध्यन करतनेंगी और देशा किसमें दिया गया है महत्मा गांधी का चित्र सार के रूप में जो लिखना होता है यहां पर हम मुख बिंदों को अंकित करते हैं तत पस्चात परवेचक टिपड़ी जो प्रस्तुत की जाती है तो वह पहले के तुल नामे परवेचक क्रमसा एक दो तीन चार पॉइंट बिंदों को रूप में अंकित करते हुए वह प्रस्तुत पुना सिच्छन पाठ्योजना की अंतरगत सबचे पहले नंबर एक पर यहां पर प्रस्तुत करेगा तो जो पहला आएगा वह पोश्टिप शकारात्मक द्रिष्टकोण पर अपना विचार व्यक्त करते हुए अंकित करता है कि छात्रा द्यापक द्वारा के गई पाठ्ट की प्रस्तुती में पहले के तुलना में वह तुट्रुटी कम से कम देखने को मिली कि दूसरे बिंद में यह प्रस्तुत करता है कि पुना सिच्छन पाठ्ट हो जना की प्रस्तुती में छात्रा ध्यापक द्वारा आत्म विश्वास कान्फिडेंस पहले के तुलना में बहतर अर्थार शुद्रिन देखने को मिला तीसरे में भी कॉलम परबिंदु परंकित करता है छात्रा ध्यापक द्वारा पुना सिच्छन कार में सबी छात्रों से पूर्ण उत्तर या व्यवस्थेत उत्तर प्राप्त किया गया नेस्ट गॉइंट में में लिखते हैं कि पुना सिच्छन पाठ्योजनामी छात्रा अध्यापक द्वारा व्यवस्थेत रूप से टीचिंग एड या सायव्शामगरी का प्रियोक किया गया इस प्रकार से वह नेमने बिन्दों को अंकित करते हुई यह छात्रा ध्यापक द्वारा प्रस्तुत किया गया पाठ्योजना को उनके विवरण के रूप में अंकित करता है और छात्रा ध्यापक द्वारा पाठ के सुमापन पर जो पर्वेच्छक द्वारा टिपड़ी कांकन किया गया उसका वह पुना अध्यान करता है और वह सटिस्फाई होता है कि जो पाठ्योजना में प्रस्तुति पहले की तुरुना में री टीचिंग में बेहतर प्रदर्शन रहा है इसे उसे और अधिक अपने प्रोफेशन को सुद्रिण करने के लिए प्रभावसाली बनाने के लिए भी वह बार-बार प्रयास करता रहता है और यह अभ्यास तब तक चलता रहता है जब तक कि उसके शिच्छन अभ्यास में कोई कमी ना रह जाए अर्थात तुट पूर्ड प्रभावसाली शिच्छन कर सके और स्वयन को एक कुफल शिच्छक के रूप में बेवस्थेत रूप से बना सके इसी संदर्व में पुना शिच्छन का आशे चरपार्थ होता है और पुना शिच्छन जितना प्रभावी होगा उतना ही वह कुफल शिच्छक के रूप में अपने को व्यवस्थेत रूप से कर सकेगा इस प्रकार से जो हमारा शिच्छक बित्तिक विकास है वो अपने स्वयम का मोल्यांकन करते हुए आगे अपने व्यवस्थाय को कितना प्रभावी बना सकता है यह छात्रा धापक के ओपर ही निर्भर करता है और इसी के द्वारा ही निरिच्छन सूची और तालिका का भी तारू प्रस्तुत किया जाता है और निर्च्छन सूची तालिका के आधार पर ही मुल्यांकन स्वभाविक है किया जाता है और सबसे पहले हम जो परवेच्छन कार करते हैं तो परवेच्छन का आधार जो होता है वो पाठ योजना का जो कौन से कौसल का प्रारूप प्रस्तुत कर रहे हैं और उस कौसल का घटक क्या है उस घटक के अनरूप जो हमने ये प्रश्णों का समावेश किया है निरूपन किया है कितने घटकों को ये प्रश्ण प्रभावित कर रहा है शंबंधित है शंबंध रख रहा है ये नियर्धारित करता है निरिच्छन तालिका इस जो घटक या प्रश्न जितने घटकों को प्रभावित करता है शम्बन्द रखता है शबध्ध है उतने ही अंग पर हम निरिच्छन तालका में जो संकेत करते हैं और उसे के आधार पर हम यह आकलन करते हैं या करते हैं कि हमारा इस्तर शिच्छण के रूप में कहां पर रहा है कैसा रहा है इस संदर्व में हम निर्च्छण तारिकव को आधार मानते हैं और निरिच्छन तालका का आधार जो होता हो वो परवेच्छन की टिपड़ी होती है और परवेच्छन की टिपड़ी का आधार वो कौसल के द्वारा जो घटेत घटक होते हैं वो घटक के आधार पर ही वो अपने आपजर्वेशन को वो दिशा देता है उसे के आधार परांकित करता है तो इस प्रकार से हम अपने सिक्षण को जो निरिच्छन तालिका और मुल्यांकान का आधार लेते हैं वह आधार जो होता है कोंसल के घटक होते हैं और अब हम निरिच्छन तालिका और मुल्यांकान तालिका टैले चिल्न लगाना इसको हम आगे के वीडियो में अध् पुन्हा सिच्छण के अंतरगत बस इतना ही अधन किया है और नेस्ट के वीडियो में हम निरिच्छण सूची और मुल्यांकन तालका के बारे में जानेंगे तब तक के लिए हम अपनी वाड़ी को विराम देते हैं धन्यवाद